नमस्कार मैं महार गुरु गौरा मेतल की तफ से आपको दिवाली की हादिक शुपकामने और बधायां जैसा कि हम मानते हैं जानते हैं कि दिवाली इसलिए मनाया जाता है कि राम, सीता सहीट, लक्षमा सहीट, आयोध्या वापे साहे थे लंका को देहन करके और उनके आने की खुशी में ये पर्व आयोध्या वाशियों ने दीपक जलाकर जैसा कि पहला कभी नहीं हो था, इस तरीके से दीपक जलाकर उनका सौकत किया था इसके साथ और भी बहुत सारी माननेता हैं, वो माननेता क्या हैं, डिफेंट दर्म्स में जानते हैं कि ये दिपावली का तोहा सबी धर्मों के लिए क्यों इंपॉर्टेंट रोल रखता है माना जाता है कि इसी दिन देवी लक्ष्मी ने अपना प्रकट रूप में प्रकट हुई थी, देवी लक्ष्मी जी कातिक मास्की अमावस्या के दिन समुद मन्थन से अफ्तार लेकर इस दिन प्रकट हुई थी, भगवान विश्णु द्वारा लक्ष्मी जी को बचाना भ है कि इस दिन नरकासु का जो वद्द केशन जवरा किया गया था। इस दिन भगवान केशन ने रक्षासौ के राजा नरकासु का वद्द करके उनके चंगुल से 16,000 जो गोपियां थी उनको मुक्त कराया था। सिसे में दिपावली का तोहार दो दिन तक मनाया गया था इसे विजय परफ के रूप में भी उन लोगों ने मनाया था एक मत के हिसाब से इस दिन पांडवों के भी वापसी हुई थी महाभारत के हिसाब से देखा जाय तो कातिक अमावस्या के दिन पांडव अपना बारावज का वनवास काड़ कर वापस आये और जो चाकर में कौर्वों द्वारा हटाए जाने के परिणाम सुरूप उन्हें जो डंड मिला था जिसमें वह वनवास गये थे उसके बाद जब वापसी आये तो उनके लोटने की खुशी में यह दिपावली का परुम मनाया गया है जो इं मता सीता लश्मा सहीत एवद्या वापस लोटे रावन और उनकी लंका का देहन करने के परश्चाथ एवद्या के नगरिकों ने पूरे राज्य को दीपमाला से प्रकाशित किया था जो उससे पहले कभी नहीं हुआ था तो यह एक इंपोर्टेंट रीजन है दिवाली को मन जाता है से समस्ट प्र्मक दिन माना जाता है के दिन कार्तिक मास्ति के दिन महथत्र कोप्र कि ओनाएं रहन के स्थापना लाल पत्र दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है जहांपे सभी शर्दालू गुरू से आशिवाद लेने पहुंचे थे 1577 में अमरसर में हरी मंदिर साहिब का भी सिलयन नियास किया गया था इसी दिन 1619 में सिख गुरू हर्गोविंद के ओ गौलियर के किले से बावन राजाओं के साथ मुक्त भी खराया कहता इसी दिन जिनोंने लोगों को मुगल राजा जहागिर ने नजर बंद किया वा था तो सिख समाज इसको बंदी छोड़ दिवस के रूप में भी मनाते हैं तो यह थे कुछ रीजन जो दिवाली मनाने के लिए सबी लोगों को शायद ना पता हो हम जो एक इंपोर्टेंट रीजन हमेशा राम को और रामर के विजय पर प्राप्ति और अध्या वापस लोटने से के खुशी में मनाते हैं बट इसके साथ एसोसेटेड जो बाकी अन् नमस्कार